हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। जैसा कि हम सभी को पता है कि ctet की जो ऑनलाइन परीक्षा है ये आपकी 28 दिसंबर से यहाँ पे 7 फरवरी के बीच में अलग-अलग फेजेस में यहाँ पे हो रही है। और देखिए यहाँ पे ये जो ऑनलाइन परीक्षा हो रही है जिसका एनालिसिस यहाँ पे रोज चल रहा है, इससे हम लोगों को यहाँ पे पता चल रहा है कि ctet की ऑनलाइन परीक्षा में इस बार सबसे ज़्यादा जो चेंज देखने को मिल रहा है वो पेपर वन में आपको ईवीएस के अंदर यहाँ पे चेंज देखने को मिल रहा है। और ईवीएस में जो आपका 15 नंबर का यहाँ पे कंटेंट पूछा जाता है, इसमें से यहाँ पे आपका 4 से 5 नंबर की आपका एनसीईआरटी का कंटेंट पूछा जा रहा है। इसके अलावा बाकी आपके 5 से 6 क्वेश्चन ऐसे पूछे जा रहे हैं जो कि कहीं ना कहीं स्टैटिक जीके का आपका पार्ट बन जाता है। जैसे कि किसी भी स्टेट का नाम देके उस स्टेट में किस तरीके का खान पान होता है, उस स्टेट में किस तरीके की साड़ी पहनी जाती है, उस स्टेट में किस तरीके का डांस फॉर्म है, इस तरीके की चीज़ें यहाँ पे पूछी गई हैं। तो देखिए आज की वीडियो ये इसी टॉपिक पे होने वाली है जो कि आपका इस बुक के सिलेबस को यहाँ पे कवर करेगी, जो कि कल्चरल डाइवर्सिटी पे है, जो कि आपका इंडिया के अंदर देखा जाता है अलग-अलग राज्यों में किस तरीके की हमें विविधता देखने को मिलती है। और साथ ही साथ अगर आप इस वीडियो में अंत तक बने रहते हैं तो आपकी जो नॉलेज है वो बहुत ज़्यादा बूस्ट हो जाएगी। कॉपी पेन पकड़ के बैठिए, क्योंकि अगर आने वाले शिफ्ट में आपका पेपर है तो इनमें से कोई सा भी क्वेश्चन आपके पेपर में यहाँ पे बन सकता है। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए डायरेक्ट मैं आपकी आज की वीडियो शुरू करती हूँ। और जैसा कि मैंने कहा वीडियो को आप स्टार्टिंग से एंड तक देखिए, और ज़्यादातर मैंने वही राज्य यहाँ पे कवर किए हैं जो कि आपका क्लास थर्ड टू फिफ्थ की एनसीईआरटी के अंदर जिनके बारे में मेंशन किया गया है। जैसे कि हमारे असम के राज्य के बारे में हमें मेंशन किया गया है, राजस्थान के बारे में मेंशन किया गया है, उत्तराखंड के बारे में मेंशन किया गया है, और यहाँ पे केरल के बारे में मेंशन किया गया है। जो आपके स्टेट यहाँ हमें मेंशन किए गए हैं उन स्टेट्स को हम इतना अच्छी तरीके से कर लेंगे कि यहाँ से कोई सा भी क्वेश्चन बन जाए आपका पेपर में वो चीज़ नहीं छूटनी चाहिए। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आपके आने वाले शिफ्ट में पेपर है और तैयारी में आपको परेशानी हो रही है तो आपको डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे दो प्लेलिस्ट मिलेगी, CTET preparation in 10 days, जिससे आप अपना बेस बना सकते हैं, जिससे आपको ctet का सारा बेसिक क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा एक प्लेलिस्ट और है CTET Marathon 2023, जितनी भी मैराथन क्लास है पेपर 1 की, पेपर 2 की, जितने इंपॉर्टेंट क्लास है जैसे कि निपुण भारत हो गया, जो इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म पूछे जा रहे हैं, हर चीज़ मैंने उसमें इंक्लूड की है जो कि आपको मदद करेगी। और आज की वीडियो में मैं वहीं पे इंक्लूड कर दूंगी। तो चलिए आज की इंपॉर्टेंट क्लास हम शुरू करते हैं और अब आपके सामने यहाँ पे स्लाइड्स आपको शो होंगी। अब चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए हम एक एक स्टेट को डिटेल में ज़रा डिस्कस करते रहते हैं कि उनसे रिलेटेड हमारे यहाँ पे क्या-क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि आपको पेपर के लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे असम को कवर करने वाले हैं। असम से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट अभी आपको पता चलेंगे।
इस वीडियो में आप एंड तक बने रहिएगा। ये टॉपिक आपके ctet परीक्षा में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और करंट टॉपिक यहाँ पे बना हुआ है। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम असम के बारे में क्या जानते हैं, तो देखिए असम का मानचित्र हम देख लेते हैं। तो देखिए अगर आप यहाँ पे इंडिया के मैप में असम को देखें तो असम कुछ इस तरीके से कलरफुल एरिया में यहाँ पे ये कवर है। इसके अलावा देखिए सबसे पहले आपको क्या जानना है कि असम की राजधानी क्या है, यानी कि इसकी कैपिटल क्या है। अब आप कहेंगे कि राजधानी भी डायरेक्ट पूछ रहे हैं, तो देखिए जो आपके मैप रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं उसमें कई बार स्टेट के नाम ना देके यहाँ पे कैपिटल के नाम दे दिए जाते हैं और कहते हैं कि यहाँ से नॉर्थ की तरफ आप जाओगे, यहाँ से ईस्ट की तरफ जाओगे, वेस्ट की तरफ जाओगे, तो आपको यहाँ पे कैपिटल की भी जानकारी होनी चाहिए। तो असम की जो राजधानी है वे क्या है, वे है आपकी दिसपुर। इसके अलावा यहाँ पे मैप रिलेटेड एक और क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाता है कि असम से लगे हुए राज्य कौन से हैं। तो देखिए इससे लगे हुए राज्य आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ये भूटान मिल जाएगा, इसके अलावा यहाँ पे आपको अरुणाचल प्रदेश मिल जाएगा, इसके अलावा यहाँ पे नागालैंड मिल जाएगा, साथ ही साथ मणिपुर मिल जाएगा, नीचे की साइड आपको मिजोरम, त्रिपुरा और साथ ही साथ यहाँ पे मेघालय मिल जाएगा। तो देखिए ये आपको करना किसके लिए, ये आपका मैप रिलेटेड टॉपिक आपको मदद करेंगे इस तरीके के आप स्टेट को डिटेल में जब पढ़ते जाते हैं। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अभी मैंने आपके साथ यहाँ पे असम का जो मैप है उससे रिलेटेड जो चीज़ें आपको पढ़नी है वो मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस कर ली। अब देखिए यहाँ पे अगर हम आगे देखें तो आगे अब हमें क्या करना है, इसके कुछ फैक्ट हमें पता होने चाहिए। तो देखिए असम में जो स्टेट डे मनाया जाता है, जो राज्य दिवस मनाया जाता है, वह कब मनाया जाता है, वो 2 दिसंबर को मनाया जाता है। साथ ही साथ इसका जो जियोग्राफिकल एरिया है, जो भौगोलिक क्षेत्रफल है वो कितना है, वो 78,000 के आसपास है। और इसकी कैपिटल क्या है, इसकी जो राजधानी है वो क्या है, दिसपुर है। साथ ही साथ यहाँ पर जो ऑफिशियल लैंग्वेज बोली जाती है वो कौन-कौन सी है, वो है आसामी, वो है बोडो और साथ ही साथ बंगाली। तो देखिए यहाँ पे आपको लैंग्वेज भी पता होना चाहिए। साथ ही साथ असम का जो स्टेट एनिमल है वो क्या है, वो है गोड़, जो जिसको हम गेंडा के नाम से भी जानते हैं, जो कि राइनोसोरस होता है। इसके अलावा यहाँ पे हमें क्या बोल रखा है कि यहाँ का जो राष्ट्र पक्षी है वो क्या है, वो बतख है, जिसपे एक वाइट हॉर्न यानी कि सफ़ेद पंख लगी हुई है। इसके अलावा यहाँ पे अगर हम राष्ट्र पुष्प यानी कि फ्लावर की बात करें तो यहाँ पे क्या बोल रखा है कि यहाँ पे जो ऑर्चिड के आपके फ्लावर होते हैं वे यहाँ पे स्टेट फ्लावर माने जाते हैं। और यहाँ पे जो स्टेट बर्ड है वो क्या है आपका हालोंग जो है यहाँ पे स्टेट बर्ड है। I hope ये चीज़ें आप अपने नोट्स में ऐड करते जाएंगे, क्योंकि आपके अगर आने वाली शिफ्ट में पेपर हैं तो ये सब चीज़ें बहुत कॉमनली पूछी जा रही हैं।
अब हम देखिए आगे बढ़ते हैं और अब हम यहाँ पे असम के बारे में और डिटेल में कुछ चीज़ें देखते हैं, जैसे कि असम में किस तरीके की ड्रेस जो है वे आपकी पहनी जाती है। तो देखिए यहाँ पे आपको एक कपल मिल रहे हैं जो कि आपका रेड कलर का यहाँ पे ब्लाउज़ या फिर रेड कलर की शर्ट और नीचे यहाँ पे जो दूसरा जो पहन रखा है ये वाइट आपका वाइट और रेड कलर का कुछ गमछा टाइप का है, जिसे साड़ी भी बनाई गई है, जिससे गमछा भी आपका तैयार किया गया है। ये देवड़ी जोड़ा माना जाता है। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ ट्रेडिशनल कॉस्ट्यूम पहने यहाँ पे वुमेन क्या कर रही है, यहाँ पे चावल या धान को कूट रही हैं। इसके अलावा यहाँ पे बिहू परफॉर्मेंस के लिए यहाँ पर स्पेशल जो आपका गमछा और मेघला दागर जो है ये पहना जाता है, जो कि आपने कॉमनली देखा होगा कि असम के जो ट्रेडिशनल डांस में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा अब देखिए ये सारी चीज़ें आपके पेपर में पूछी जा रही हैं। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पे जो फेमस फूड है इसके बात करें कि क्या चीज़ें यहाँ पे खाई जाती हैं, तो देखिए असामी थाली यहाँ पे आपके सामने परोसी गई है कि असम में किस तरीके का भोजन खाया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे पीठा मिठाई आपकी रखी गई है, ये पीठा मिठाई कही जाती है। और केले के यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे पैन केक तैयार किए जाते हैं। केले के पैनकेक आपने खाए भी होंगे, काफ़ी टेस्टी होते हैं। ये केले आपके किस तरीके से होते हैं, ये कोन के शेप में बनाए जाते हैं और इसके अंदर पेठा आपका होता है। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पे क्या है, यहाँ पे असम में खाना खाया जाता है। साथ ही साथ हमें और क्या चीज़ें जाननी है, और देखिए यहाँ पे साड़ी के बारे में भी बता रखा है। यहाँ पर मूगा सिल्क साड़ी जो है वो काफ़ी फेमस है, जिसकी पिक्चर आप यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पर हम लोगों को एक पारंपरिक मुखौटा भी यहाँ पे दिखाया गया है कि वहाँ पर जो ट्रेडिशनल डांस या फिर कल्चरल डांस वगैरह होता है, तो ट्रेडिशनल यहाँ पे पारंपरिक मुखौटा इस तरीके से तैयार किया जाता है। अब देखिए अब हम लोगों को यहाँ पे क्या जानना है यहाँ के फेस्टिवल के बारे में। तो देखिए यहाँ पे सबको पता है कि असम में जो सबसे फेमस फेस्टिवल है वो यहाँ पे बिहू फेस्टिवल है। और बिहू फेस्टिवल भी यहाँ पे तीन अलग-अलग भागों में बटा हुआ है। एक देखिए यहाँ पे बिहू के अंदर यहाँ पे रंगोली बिहू सेलिब्रेशन किया जा रहा है, जिसमें क्या है रंगोली की मदद से ये क्या करते हैं, रंगोली के साथ खेलते भी हैं और साथ ही साथ ये आपका सर्कुलर फॉर्म में डांस भी करते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं काटी बिहू सेलिब्रेशन यहाँ पे हो रहा है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये व्यक्ति यहाँ पे काटी बिहू सेलिब्रेशन करते हुए हमें दिखाए गए हैं। इसके अलावा आपका भगौली बिहू सेलिब्रेशन जो है, जिसमें सब लोग एक साथ इकट्ठा मिलके बैठते हैं और खाते हैं, इसके बारे में भी हमें बताया गया है। तो देखिए इनमें से कोई भी आपके पेपर में पूछा जा सकता है।
अभी मैंने आपके साथ डिटेल में यहाँ पे असम को डिस्कस किया। अब हम जो दूसरा राज्य यहाँ पे कवर करने वाले हैं वो है बिहार। और जैसा कि मैंने कहा कि अब आपका पेपर बहुत पास है, तो देखिए सारे के सारे स्टेट्स कवर करना तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, पर आप यहाँ पे स्मार्टली जो थर्ड टू फिफ्थ क्लास की एनसीईआरटी के अंदर जो हमें चैप्टर के आपके स्टेट्स मेंशन है, चैप्टर के अंदर जो स्टेट्स मेंशन है, कम से कम वो वाले स्टेट्स तो आप अच्छे तरीके से करके जाइए। तो देखिए बिहार किस किस चीज़ों के लिए फेमस है इसको ज़रा हम देखेंगे। और अगर हम बिहार के मैप की बात करें तो देखिए बिहार में आपको पता पता है कि यहाँ पर जो कैपिटल है, जो राजधानी है वो क्या है, वो पटना है। तो देखिए बिहार की राजधानी पटना है। ये कई बारी आपका मैप रिलेटेड क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर हम दिल्ली से पटना की तरफ देखें तो देखिए आपको पता होना चाहिए कि ये किसकी राजधानी है। यहाँ से क्वेश्चन आपको मदद करेगा मैप में। इसके अलावा देखिए अगर हम यहाँ पे बिहार से बिहार के जो नेबरिंग स्टेट है इसकी बात करें तो यहाँ पे इस साइड ये नेपाल से घिरा हुआ है, एक साइड ये पश्चिम बंगाल से घिरा हुआ है, एक साइड ये झारखंड से घिरा हुआ है और एक साइड ये उत्तर प्रदेश से आपका घिरा हुआ है। तो ये आपको अपने नोट्स में ऐड करते हुए जाना है, जो कि आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा आपके पेपर में। अब देखिए इसके अलावा यहाँ पे अगर हम बात करें बिहार से रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो स्टेट डे, जो राज्य दिवस मनाया जाता है वे आपका 22 मार्च को मनाया जाता है। और इनका जो क्षेत्रफल है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो क्षेत्रफल है दोनों में ही मीडियम में अलग-अलग यहाँ पे दे रखा है, तो इस चीज़ को आप यहाँ पे एक बार डाउट में रखिए, इस चीज़ को हम बाद में देखेंगे। इसके अलावा देखिए यहाँ पर अगर हम राजधानी की बात करें तो राजधानी बिहार की क्या है, वो है पटना। और यहाँ पर जो ऑफिशियल भाषा बोली जाती है, जो यहाँ पे एक तरीके से आधिकारिक भाषा जो बोली जाती है वो क्या है, वह हिंदी है, वह मैथिली है और उर्दू, ये भाषा यहाँ पे बोली जाती है। इसके अलावा यहाँ का जो राज्य पशु है वो क्या है, वो है बैल, जिसको हम ऑक्स के नाम से जानते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे जो राज्य पक्षी है वो क्या है, वो है गौरैया। इसके अलावा जो यहाँ पे फ्लावर आपका यहाँ पे सबसे ज़्यादा फेमस है वो है मैरीगोल्ड, जिसको हम गेंदा का फूल भी बोलते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे जो राज्य वृक्ष है वो क्या माना जाता है, वे पीपल माना जाता है। तो देखिए ये छोटी-छोटी चीज़ें आपको आपके पेपर में मदद करेंगी। अब देखिए इसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें कि यहाँ पर और क्या-क्या चीज़ें फेमस है, तो देखिए यहाँ पे पारंपरिक पहनावे को पहन के, ये साड़ी को पहन के यहाँ पे जो बिहार की लेडीज़ हैं वो दिखाई गई हैं, जिनमें आप देख सकते हैं कि ये सीधा पल्ला लेके साड़ी पहनते हैं। और साथ ही साथ जो यहाँ पर जो कुमकुम लगाया जाता है वो नाक के टिप से लगाया जाता है। और इनके कुमकुम की खास बात है, ये खास करके जब इनकी पूजा वगैरह होती है तो ये ऑरेंज कलर का कुमकुम लगाते हैं, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा यहाँ पे क्राफ्ट के लिए बिहार काफ़ी ज़्यादा फेमस है।
साथ ही साथ मधुबनी पेंटिंग के लिए फेमस है, तो आपको पता होना चाहिए कि मधुबनी पेंटिंग कहाँ बनाई जाती है, ये बिहार के लिए ज़्यादा फेमस मानी जाती है, जिसमें चावल को पीस कर यहाँ पे रंगों को मिलाकर इस तरीके की चित्रकला कराई जाती है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे बाबर केव जो है मौर्यान स्ट्रक्चर में यहाँ पे बनाया गया है, जो कि घूमने के लिए काफ़ी अच्छी जगह मानी जाती है और यहाँ पे ये जगह पटना म्यूजियम के लिए भी फेमस है। तो देखिए ये छोटी-छोटी चीज़ें आपके पेपर में पूछी जा सकती हैं। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम भोजन की बात करें तो सबसे ज़्यादा फेमस फूड जो है वो यहाँ का क्या है, लिट्टी चोखा। आपने कई सारे म्यूज़िक सॉन्ग में, कई सारे मूवीज़ वगैरह में देखा भी होगा, इसके बारे में जिक्र भी किया गया है। लिट्टी चोखा जो है वो बिहार का जो है यहाँ पे एक तरीके से सबसे पसंदीदा भोजन माना जाता है। और अगर हम चित्रकला की बात करें तो देखिए अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, यहाँ पर जो आपका फेमस चित्रकला है वो आपकी है मधुबनी की चित्रकला, ये आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा देखिए, इसके अलावा अब हम आगे बढ़ जाते हैं अब अगले स्टेट में जो कि है केरल। अब देखिए अगर आपने एनसीईआरटी बहुत अच्छे से पढ़ी होगी तो आपने इन सभी चैप्टर का जिक्र जरूर सुना होगा जब आप एनसीईआरटी को पढ़ते हैं थर्ड टू फिफ्थ की। तो देखिए केरल के बारे में आपको क्या-क्या चीज़ें जाननी है जरा हम देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो हम केरल के बारे में भी उसकी राजधानी देखेंगे। तो उसकी राजधानी क्या है, तिरुवनंतपुरम। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि केरल की राजधानी क्या है, तिरुवनंतपुरम। ये कुछ बेसिक चीज़ें आपको याद करनी है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये किस किस से घिरा हुआ है। तो यहाँ पर ये एक तरफ से तमिलनाडु से, एक तरफ कर्नाटका से और यहाँ पर ये एक तरफ जो महासागर होता है इससे ये आपका लगा हुआ है। तो महासागर से लगा हुआ राज्य आपका ये माना जाता है। इसके साथ-साथ हम कुछ इसके बेसिक फैक्ट भी जानते हैं, जैसे कि केरल का स्टेट डे कब होता है। केरल का स्टेट डे होता है आपका 1 नवंबर को। इसका जो राज्य का आपका भौगोलिक क्षेत्रफल है वो आपका 38,000 के आसपास है, तो ये आपको आप याद ना भी करो तो चल जाएगा। इसके अलावा इसकी कैपिटल क्या है, इसकी कैपिटल है आपकी तिरुवनंतपुरम, यानी कि राजधानी तिरुवनंतपुरम है। यहाँ पर जो ऑफिशियल भाषा बोली जाती है वो क्या है, वो है मलयालम, ये आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे जो आपका स्टेट एनिमल है, राज्य पशु है, वो क्या है, हाथी। साथ ही साथ यहाँ पे जो पक्षी है वो आपके ग्रेट हॉर्नबिल है, जिसके बारे में हमें एनसीईआरटी के अंदर हमें जिक्र किया गया है। और यहाँ पे जो फ्लावर आपका सबसे ज़्यादा आपका यहाँ पे फेमस है वो है कनिकोना, तो ये आपको नाम याद रखना है। और यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा स्टेट ट्री माना जाता है, मतलब सबसे फेमस माना जाता है, वे आपका क्या है, वो कोकोनट है। आपको अगर केरला का एक माइंड में इमेज लेने को कहें तो आपको दिखेगा कि कोकोनट के बहुत सारे पेड़ हैं, क्योंकि वहाँ पे स्टेट ट्री ही माना जाता है।
इसके साथ साथ और क्या चीज़ें जाननी है, तो देखिए यहाँ पे उनकी पारंपरिक वेशभूषा और उनके खान पान की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक महिला दिखा रखी है जो कि पारंपरिक साड़ी में दिखा रखी है। यहाँ पे वाइट कलर का आपकी वाइट प्रॉपर वाइट कलर की साड़ी और उसमें येलो कलर का प्रॉपर बहुत प्यारा सा बॉर्डर होता है और इस तरीके की साड़ी यहाँ पहनी जाती है। साथ ही साथ इसी कलर के यहाँ पे पारंपरिक ये एक वेशभूषा जिसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे धोती की तरह ये पहनी जाती है, वो भी पुरुषों द्वारा। अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पर जो फूड खाया जाता है इस फूड को यहाँ पे केले के पत्तल में खाया जाता है और आप देख सकते हैं इसे क्या बोलते हैं, इसे साड़े बोलते हैं। साड़े यहाँ पे जो फूड है इसके लिए प्रयोग किया जाता है। इसके साथ साथ देखिए यहाँ पे हम लोगों को यहाँ के डांस फॉर्म के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। यहाँ पे जो डांस फॉर्म है फेमस वो है कथकली, जिसके आप इमेज देख सकते हैं इसको याद रखने के लिए। इसके अलावा एक जो लेडी है यहाँ पे बहुत अच्छे एक्सप्रेशन के साथ डांस कर रही है, इसे मोहिनी अट्टम के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए यहाँ पे कृष्ण भगवान को यहाँ पे डिपिक्ट करने के लिए ये डांस फॉर्म है जिसे यहाँ पे कृष्ण अट्टम के नाम से जाना जाता है। तो ये कुछ यहाँ पे डांस फॉर्म हो गए। इसके अलावा यहाँ पे कुछ यहाँ पे एक तरीके से चित्र कुछ पेंटिंग वगैरह बता रखी है, जिसमें यहाँ पे एक फेमस पेंटिंग दिखा रखी है जिसमें राधा कृष्ण की यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भक्ति को डिपिक्ट करते हुए ये पिक्चर यहाँ पे बना रखी है। इसके अलावा अगर हम आगे बढ़ते हैं और अगले स्टेट को देखते हैं तो अगला स्टेट कौन सा आ जाता है, अगला स्टेट हमारा आ जाता है गुजरात। अब देखिए गुजरात के बारे में भी हमारी एनसीईआरटी के अंदर हमें बता रखा है और गुजरात के बारे में जानने से पहले इसकी राजधानी अगर हम जानें तो इसकी राजधानी क्या है, गांधीनगर, ये हमें पता होना चाहिए। इसके साथ साथ ये किस किस राज्यों से या किस किस जगह से घिरा हुआ है, तो यहाँ पे ये महाराष्ट्र से, इसके अलावा मध्य प्रदेश से, इसके अलावा राजस्थान से, पाकिस्तान से और साथ ही साथ यहाँ आप देख सकते हैं अरब सागर से और नीचे के साइड दादर एंड और नादर हवेली, इनसे ये घिरा हुआ है। तो ये एक जगह पे आप अच्छी तरीके से नोट कर लीजिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है, ये क्वेश्चन आपका पेपर में आपसे पूछा जाता है। अब देखिए इसके अलावा अगर हम आगे बढ़ें और गुजरात के बारे में जानें तो गुजरात का जो राज्य दिवस है वो कब मनाया जाता है, वो एक मई को मनाया जाता है। और इनका जो क्षेत्रफल है वो आपका यहाँ पे क्या है, वो एक लाख से भी ज़्यादा वर्ग में ये फैला हुआ है। तो ये काफ़ी बड़ा आपका स्टेट माना जाता है। साथ ही साथ इसकी राजधानी क्या है, इसकी राजधानी आपकी गांधीनगर है। और यहाँ पे जो आपके ऑफिशियल लैंग्वेज बोली जाती है वो गुजराती लैंग्वेज है। साथ ही साथ यहाँ पे जो स्टेट एनिमल होता है वो यहाँ पे लायन को माना गया है।
और यहाँ पे जो स्टेट बर्ड है वो ग्रेट फ्लेमिंगो यानी कि हंस को माना जाता है। इसके साथ साथ यहाँ पे जो फ्लावर है वो मैरीगोल्ड है, यानी कि गेंदे के फ्लावर को ही यहाँ पे एक स्टेट फ्लावर माना जाता है। और यहाँ पे स्टेट ट्री जो माना जाता है वे आम यानी कि मैंगो को माना जाता है। इसके साथ साथ और क्या जानना है, इसके साथ साथ कुछ और बेसिक चीज़ें हम जानते हैं गुजरात के बारे में। तो देखिए गुजरात जो है किस चीज़ के लिए आपका फेमस है, वो ढोकले के लिए फेमस है। तो गुजराती थाली आप यहाँ पे देख सकते हैं, गुजराती ये कवेला और गुजराती थाली हम लोगों को दिखा रखी है। इसके साथ साथ गुजरात में कुछ फेमस फेस्टिवल होते हैं जैसे कि नवरात्र, और नवरात्र जो है यहाँ पे पूरे नौ दिन तक चलता है, बहुत बड़ा फेस्टिवल यहाँ मनाया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं आप राम उत्सव यहाँ पे करके दिखा रखा है यहाँ पे ये इमेज में। इसके अलावा यहाँ पे इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल भी मनाया जाता है, जहाँ पे बड़ी-बड़ी अलग-अलग तरीके की पतंगें उड़ाई जाती हैं। तो ये कुछ फेस्टिवल हैं जो यहाँ पे मनाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो नृत्य है वो किस तरीके के होते हैं, तो देखिए एक ट्राइबल यहाँ पे डांस फॉर्म भी हमें बता रखा है। सिद्धि डिमाल आपका ये नृत्य यहाँ पे दिखा रखा है, इसका दृश्य हमें दिखा रखा है और भवई नृत्य यहाँ पे हमें दिखा रखा है। तो हमें यहाँ पे पूछा जा सकता है कि ये जो आपके नृत्य है ये किस जगह पे आपका करे जाते हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए। और यहाँ पे जो पेंटिंग है, ये पेंटिंग कौन सी है, ये पटोला पेंटिंग है जो कि आपका पेपर में आपसे पूछी जा सकती है। पेंटिंग, डांस फॉर्म, किस तरीके का फूड है, ये आपका कौन-कौन से राज्यों से घिरा हुआ है, इस तरीके के क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे जा रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे अगर हम अगले राज्य की बात करें तो अगला राज्य है हमारा महाराष्ट्र, जिसके बारे में अब हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए महाराष्ट्र के बारे में सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या जानना है, तो महाराष्ट्र की जो राजधानी है उसके बारे में ज़रा हम यहाँ पे जान लेते हैं। महाराष्ट्र की जो राजधानी है वह है मुंबई, जो कि यहाँ पे मेंशन किया गया है। और साथ ही साथ ये कौन-कौन सी जगह से कहाँ-कहाँ से घिरा हुआ है इसको ज़रा देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये आपका मध्य प्रदेश से, इसके अलावा यहाँ से ये यहाँ पे छत्तीसगढ़ से, तेलंगाना से, कर्नाटक से, साथ ही साथ गोवा से और अरब सागर से ये लगा हुआ है। तो देखिए ये आपको बेसिक पता होना चाहिए, जैसे कि मैं बार-बार यहाँ पे हर स्टेट से पहले ये चीज़ आपको बोल रही हूँ। और इधर से ये गुजरात से भी लगा हुआ है, तो ये आपको ये याद रखना है और अपने नोट्स में नोट डाउन करना है। साथ ही साथ महाराष्ट्र के अगर हम राज्य दिवस की बात करें तो ये एक मई को मनाया जाता है। बहुत बड़ा राज्य है जो कि लगभग तीन हज़ार वर्ग किलोमीटर तक ये फैला हुआ है। इसकी जो राजधानी है वह है मुंबई। और यहाँ पे जो राष्ट्रीय भाषा यानी कि ऑफिशियल लैंग्वेज ये बोली जाती है वह है आपकी क्या, मराठी। और यहाँ पर जो राज्य पशु है वो है आप शेखरू, जो है यहाँ पे गिलहरी के लिए प्रयोग किया गया है, एक भारतीय विशाल गिलहरी है। इसके अलावा यहाँ पर की बात करें तो वो है तहमान। और यहाँ पे राष्ट्र पक्षी की बात करें, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे वृक्ष की बात करें यानी कि ट्री की, तो वो क्या है, आम है। तो कुछ बेसिक चीज़ें हमने अभी महाराष्ट्र के बारे में देख लिया। अब देखिए यहाँ पे अगर हम इनके वेशभूषा की बात करें तो देखिए यहाँ पे बता रखा है कि यहाँ पे ये जो साड़ी है इसको क्या बोला जाता है, इसे नवाड़ी साड़ी के नाम से जाना जाता है। इस तरीके की जो साड़ी पहनी जाती है। और साथ ही साथ महाराष्ट्र के एक जो पुरुष हैं वो किस तरीके के पारंपरिक वेशभूषा पहनते हैं वो भी हमें यहाँ पे दिखा रखा है। और इस तरीके की टोपी यहाँ पे पहनी जाती है। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पे के खान पान की बात करें तो देखिए अगर हम महाराष्ट्र मुंबई की बात करें तो यहाँ पे बड़ा पाव जो है ये बहुत ज़्यादा फेमस माना जाता है। इसके अलावा पाव भाजी और साथ ही साथ मोदक जो है यहाँ पे ये गणेश जी को चढ़ाया जाता है जब यहाँ पे गणेश जी की पूजा की जाती है। तो देखिए ये कुछ फेमस फूड वहाँ पे माने जाते हैं जिसके लिए महाराष्ट्र जो है ये फेमस है। इसके साथ साथ अगर हम यहाँ पे आगे बढ़ें तो देखिए नृत्य के बारे में यहाँ पे बता रखा है। अगर हम आगे देखें तो देखिए महाराष्ट्र के बारे में हमें क्या-क्या चीज़ें बता रखी हैं कि यहाँ पे हमें दो अलग-अलग नृत्य के तरीके यहाँ पे बता रखे हैं जिसका नाम क्या है, माध्या मरुली। अब देखिए यहाँ पे एक में क्या है, दूसरे पिक्चर में सिर्फ लड़के जो हैं वो डांस कर रहे हैं और यहाँ पे जो माध्या मरुली नृत्य एक है इसमें लड़के और लड़कियाँ साथ में डांस कर रहे हैं। साथ ही साथ अगर हम यहाँ के साड़ी यानी कि पहनावे की बात करें तो देखिए यहाँ पे पैठानी साड़ी जो है ये आपकी पहनी जाती है जो कि इस तरीके की दिखती है। और यहाँ पे हम लोगों को बोल रखा है कि यहाँ पे जो चप्पल प्रयोग की जाती है ये खास तरीके की होती है जिसे कोल्हापुरी चप्पल के नाम से जानते हैं। और यहाँ पर जो चित्रकला बनाई जाती है महाराष्ट्र में वो वर्ली चित्रकला है। तो देखिए इससे रिलेटेड कई क्वेश्चन पूछे गए, यहाँ पे साड़ी से संबंधित, चित्रकला से संबंधित ये आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हमें नासिक कुंभ मेला के बारे में हमें एक पिक्चर दे रखी है। तो देखिए अभी मैंने आपके साथ डिटेल में यहाँ पे महाराष्ट्र को डिस्कस किया। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं और अब हम डिस्कस करते हैं राजस्थान के बारे में। और देखिए ये सभी चैप्टर हमारी एनसीईआरटी थर्ड टू फिफ्थ में हम लोगों को दे रखा है। तो देखिए सबसे पहले अगर हम महाराष्ट्र सॉरी यहाँ पे राजस्थान को देखेंगे तो राजस्थान के बारे में हमें सबसे पहले क्या देखना है कि इसकी राजधानी क्या है। तो देखिए इसकी राजधानी आपकी क्या है, इसकी राजधानी है जयपुर।
और राजस्थान से लगे हुए राज्य कौन से हैं, तो हम अगर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे एक तरफ से ये पंजाब से घिरा हुआ है, एक तरफ से ये हरियाणा से घिरा हुआ है, एक तरफ से उत्तर प्रदेश से घिरा हुआ है, एक तरफ मध्य प्रदेश से, साथ ही साथ गुजरात से और एक तरफ से ये पाकिस्तान से घिरा हुआ है। तो आपको पता होना चाहिए कि इसके निकटवर्ती राज्य कौन से हैं, क्योंकि आपके पेपर में ये मैप रिलेटेड क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं और इस राज्य के बारे में कुछ और बेसिक बातें यहाँ पे जान लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे राजस्थान का राज्य दिवस कब मनाया जाता है, तो देखिए राजस्थान के राज्य दिवस की अगर मैं बात करूँ तो ये 30 मार्च को मनाया जाता है। ये काफ़ी बड़ा राज्य आपका माना जाता है जो कि 3 लाख वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है। साथ ही साथ इसकी राजधानी, राजस्थान की राजधानी क्या है, जयपुर है। और यहाँ पे अत्यधिक लोग कौन सी भाषा बोलते हैं, हिंदी भाषा बोलते हैं। यहाँ का राष्ट्रीय पशु जो है वो ऊँट माना जाता है और यहाँ पे राज्य पक्षी क्या है, सोन चिरैया है। तो देखिए ये आपको पता होना चाहिए। और यहाँ पर जो आपके पुष्प यूज़ किए जाते हैं यानी कि फ्लावर यूज़ किए जाते हैं वो है रोहिड़ा। अब देखिए इसके अलावा यहाँ पे जो पक्षी, जो यहाँ पे जो राज्य वृक्ष है वो कौन सा है, वो खेजड़ी है। तो देखिए खेजड़ी विलेज के बारे में भी यहाँ पे हमें बता रखा है और इसी चैप्टर के अंदर हमें उसके बारे में भी डिस्क्राइब किया है। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पे देखें तो देखिए यहाँ पे पारंपरिक वेशभूषा हमें दिखाई गई है महिलाओं की और पुरुषों की, और आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है कि इस तरीके की पारंपरिक वेशभूषा कहाँ पहनी जाती है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर जो इनका फेमस फूड माना जाता है वो क्या है, दाल बाटी चूरमा। तो देखिए ये जो है यहाँ पे फेमस फूड माना जाता है जो कि आपको याद रखना है। और साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ और फेमस फूड है जैसे कि मिर्ची वड़ा जो है यहाँ पे काफ़ी फेमस माना जाता है। और यहाँ पे जो घेवर होती है इसकी मिठाई जो है ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है यहाँ के लिए। और यहाँ पे देखिए कुछ डांस फॉर्म के बारे में बता रखा है। ये जो सबसे साइड में आप यहाँ पे देखेंगे ये यहाँ पे आपको यहाँ क्या दिखेगा, यहाँ पर ये, ये जो महिला है ये घूमर डांस को परफॉर्म कर रही है, जिसपे एक मूवी में भी हमें ये डांस फॉर्म दिखाया गया था। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे कथक दिखाया जा रहा है, वो भी जयपुरी स्टाइल में, जो कि यहाँ पे ये डांस फॉर्म दिखाया गया है। इसके अलावा कालबेलिया नृत्य भी हम लोगों को यहाँ पे बताया गया है। तो देखिए ये कुछ डांस फॉर्म है जो कि यहाँ पे राजस्थान में जो है यहाँ पे डांस में प्रयोग किए जाते हैं। अब देखिए अब हम यहाँ पे उत्तराखंड के बारे में जानने वाले हैं। उत्तराखंड से रिलेटेड हमें क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे पता होनी चाहिए। तो चलिए इस राज्य के बारे में जानते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो हम हर राज्य की राजधानी देखेंगे। तो देखिए उत्तराखंड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ राजधानी क्या है, यहाँ है देहरादून राजधानी। और साथ ही साथ उत्तराखंड जो है वो किस किस जगह से घिरा हुआ है, तो देखिए एक तरफ से ये चीन यानी कि तिब्बत से घिरा हुआ है, एक तरफ से ये नेपाल से घिरा हुआ है, एक तरफ से ये उत्तर प्रदेश से घिरा हुआ है और एक तरफ ये हिमाचल प्रदेश से घिरा हुआ है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि ये राज्य कौन से राज्यों से घिरे हुए हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो देखिए इसके बारे में कुछ बेसिक बातें यहाँ पे हम जान लेते हैं। जैसे कि 9 नवंबर को यहाँ पे राज्य दिवस मनाया जाता है। अगर हम भूमि क्षेत्रफल के हिसाब से देखें तो 53,000 वर्ग किलोमीटर के आसपास है इसका क्षेत्रफल। यहाँ पर जो राजधानी है वो क्या है, वो है देहरादून। यहाँ पर जो भाषा बोली जाती है वैसे तो कुमाऊनी और गढ़वाली बोली जाती है, बट यहाँ पर हिंदी यहाँ पे जो अत्यधिक भाषा जो प्रयोग की जाती है वे बताया गया है। अब देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पे जो पशु है वो है कस्तूरी मुर्ग जो है यहाँ पे आपका राज्य पक्षी माना गया है। और यहाँ पर अगर हम राज्य पशु की बात करें तो पर्वतीय कस्तूरी मुर्ग को यहाँ पे राज्य पशु माना गया है। राज्य पक्षी जो है वो है हिमालय मोनल। अब देखिए इसके अलावा यहाँ पे अगर हम पुष्प यानी कि फ्लावर की बात करें तो ब्रह्म कमल जो है यहाँ पर बहुत ज़्यादा धार्मिक तौर पे भी इसका महत्व यहाँ पे बताया जाता है। और राज्य अगर हम यहाँ पे वृक्ष की बात करें तो ये है भुरास। अब देखिए यहाँ पे हम लोगों को कुछ बेसिक बातें यहाँ पे उत्तराखंड के बारे में जानने को मिली। अब चलते हैं आगे और अब हम यहाँ पे कुछ बेसिक चीज़ें जान लेते हैं उत्तराखंड के वेशभूषा के बारे में। तो देखिए अगर आप उत्तराखंड से हैं तो आपको पता होगा, और अगर आप वहाँ कहीं गए हैं तो आपको ये भी पता होगा कि वहाँ पे जो लोग हैं वे दो अलग-अलग तरीके से बटे हुए हैं। कुछ आपके कुमाऊनी कहलाते हैं और कुछ आपके गढ़वाली कहलाते हैं। तो देखिए यहाँ पे कुमाऊनी पारंपरिक वेशभूषा और गढ़वाली कुमा गढ़वाली महिलाएं यहाँ पे दिखा रखी हैं आपके पारंपरिक वेशभूषा में। और साथ ही साथ कुछ यहाँ पे आपके और ट्रेडिशन है जो कि आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि यहाँ पे जो कभी कोई फेस्टिवल हो या फिर कोई शादी वगैरह हो तो कुछ चीज़ें यहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉमन देखने को मिलेगी कुमाऊनी और गढ़वाली शादी में, जैसे कि पिछौड़ा और नथ। यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा प्रचलित मानी जाती है और बहुत ज़्यादा इसका एक तरीके से धार्मिक तरीके से इसका महत्व भी है। तो देखिए ये महिला आप देख सकते हैं जिसने सर पे पिछौड़ा ओढ़ रखा है और साथ ही साथ नथ भी पहन रखी है। अब देखिए इसके अलावा और क्या जानना है तो देखिए यहाँ पे अगर हम फूड की बात करें तो वैसे तो यहाँ पे हर तरीके के फूड खाए ही जाते हैं, बट जो यहाँ पे मिठाई जो सबसे ज़्यादा फेमस है।
वो यहाँ पे है बाल मिठाई। ये एक चॉकलेट की ही मिठाई होती है जिसमें वाइट वाइट आपके यहाँ पे दाने इसके ऊपर होते हैं और ये यहाँ पे ज़्यादा प्रचलित मानी जाती है उत्तराखंड में। साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं एक महिला जिसने नथ पहनी हुई है, ये उत्तराखंड के एक तरीके से बहुत कॉमन साइन में से एक माना जाता है। और यहाँ पे जो नृत्य यहाँ पे किया जाता है इसको छोलिया नृत्य बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये परफॉर्म कर रहे हैं, इसके पिक्चर यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब देखिए आगे अगर हम बढ़ें तो अब हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे गोवा के बारे में। तो चलिए गोवा के बारे में ज़रा जान लेते हैं, गोवा के बारे में आपको क्या-क्या चीज़ें जाननी हैं। तो देखिए गोवा के बारे में भी सबसे पहले हम जानेंगे इसकी राजधानी जो कि कहाँ पे है, पणजी में है। और गोवा जो है ये किस-किस जगह से घिरा हुआ है तो ज़रा जानते हैं। एक तरफ से ये महाराष्ट्र से, एक तरफ से ये कर्नाटका से, एक तरफ ये अरब सागर से ये घिरा हुआ है। इसके अलावा और क्या जानना है गोवा के बारे में, तो देखिए गोवा का जो राज्य दिवस है वो कब मनाया जाता है, वे 20 मई को मनाया जाता है। गोवा एक छोटा राज्य है जो कि 3000 वर्ग के किलोमीटर तक ये फैला हुआ है। इसकी राजधानी जो है वो पणजी है और यहाँ पे जो भाषा बोली जाती है वो कोंकणी भाषा बोली जाती है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा यहाँ पे जो राज्य पशु माना जाता है वह भारतीय गौर को माना गया है। और यहाँ पे अगर हम देखें पक्षी के बारे में तो यहाँ पे जो पक्षी है ये आपका बुलबुल जो है वो राज्य पक्षी है। इसके अलावा यहाँ पे राज्य अगर हम वृक्ष की बात करें तो वृक्ष जो है वो आपका मूर्ति को माना जाता है। अब देखिए अब हम अगर आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ पे गोवा किस चीज़ के लिए फेमस है, तो देखिए गोवा जो है एक टूरिस्ट प्लेस है। वहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिल जाएंगी जो अगर आप घूमने जाओ तो आपको बहुत अट्रैक्ट कर सकती हैं, जिसमें से आप यहाँ पे देख सकते हैं Vasco da Gama railway station आपका गोवा में ही पड़ता है। इसके अलावा गोंडवाना किला जिसके बारे में हमें N C E R T E V S के अंदर भी बता रखा है, इस ये यहीं पे पड़ता है। और साथ ही साथ कुछ ऐसे आपके मॉन्यूमेंट है, कुछ ऐसे स्पेशल चर्च है जो कि गोवा में ही यहाँ पे पड़ते हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और अब हम यहाँ पे देखेंगे तेलंगाना के बारे में। तो देखिए आपके पेपर में बहुत सारे क्वेश्चन स्टेट से यहाँ पे पूछे जा रहे हैं जो कि पोचमपल्ली साड़ी से संबंधित यहाँ पे पूछा गया है। तो देखिए यहाँ पे इस राज्य के बारे में कुछ बेसिक चीज़ें यहाँ पे जान लेते हैं। तो देखिए तेलंगाना की जो राजधानी है वे क्या है, वह है हैदराबाद, ये आपको पता होना चाहिए। और जो तेलंगाना है ये कौन-कौन से राज्यों से घिरा हुआ है, तो देखिए एक तरफ से ये आपका छत्तीसगढ़ से, एक तरफ से उड़ीसा से भी लगा हुआ है, आंध्र प्रदेश से भी लगा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कर्नाटका से और महाराष्ट्र से यहाँ पे लगा हुआ है। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है। इसके अलावा देखिए इस स्टेट की कुछ बेसिक चीज़ें अगर हम जान लें तो देखिए ये जो तेलंगाना है इसका राज्य दिवस जो है ये आपका 2 जून को मनाया जाता है। ये काफ़ी बड़ा आपका राज्य है जो कि 1 लाख वर्ग किलोमीटर के आसपास इसका क्षेत्रफल है।
अगर राजधानी की बात करें तो राजधानी यहाँ पे हैदराबाद है और यहाँ की जो ऑफिशियल भाषा है वो क्या है, वो है तेलुगु। और देखिए जो यहाँ पे राज्य पशु है उसे जीका बोला जाता है, जो कि हिरन होता है। और जो यहाँ पे राज्य पक्षी है वो क्या है, वो यहाँ पे नीलकंठ है। इसके अलावा यहाँ पे जो आपका पुष्प, आपका फ्लावर को यहाँ पे राज्य यहाँ पे पुष्प माना गया है वो आपका क्या है, ठिंगूठू। अब देखिए यहाँ पे इसका नाम यहाँ पे बता रखा है। अब इसके अलावा यहाँ पर जो राज्य पुष्प है वो है ठेगेटू और जो आपका राज्य वृक्ष है वो क्या है, जुम्मी चेटू। ये नाम दे रखे हैं, इनके आप इमेजेस देख सकते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे हम लोगों को ठेगेटू का फूल जो है ये आपका यहाँ पे दिखा रखा है कि ये कुछ इस तरीके का होता है। और जुम्मी चेटू जो है जिसके बारे में हमें बता रखा है वो क्या है, वो खेजड़ी का ही वृक्ष है जो कि इस तरीके से दिखता है, जो कि यहाँ पे राज्य पुष्प और राज्य वृक्ष यहाँ पे हमें बताए गए हैं। इसके अलावा देखिए हमें तेलंगाना के बारे में और क्या जानना है, तो देखिए सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछे जा रहे हैं यहाँ पे जो फेमस वेवर्स होते हैं वो तेलंगाना के आपके पोचमपल्ली वेवर्स आपके कहलाते हैं, जो कि पोचमपल्ली साड़ी यहाँ पे बनाते हैं। और यहाँ पर इसके रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि पोचमपल्ली साड़ी कहाँ बनाई जाती है, तो इस तरीके की साड़ी। और सिंडी पेटू, ये देखिए सिंडी पेटू इस फॉर्मेट को बोलते हैं, नारायण, ये नारायण पेट इस फॉर्मेट को बोला जाता है। और यहाँ पे गढ़वाल जो है, गढ़वाल आपका इस फॉर्मेट को बोला जाता है साड़ी के। तो देखिए यहाँ पे अलग-अलग तरीके की जो साड़ी है ये बनाई जाती है, इनके नाम आपको याद रखने हैं। अगर इनमें से कुछ भी आपसे पूछ लिया जाए पैटर्न वाइज भी तो आपको ये पता होना चाहिए। अब देखिए अगर हम यहाँ के फेमस फूड की बात करें तो देखिए यहाँ पे हैदराबाद की जो बिरयानी है वो बहुत ज़्यादा फेमस है। हैदराबाद के यहाँ पे हलीमल जो है ये आपका बहुत ज़्यादा यहाँ पे फेमस माना जाता है। इसके अलावा यहाँ पर एक आपका डिश है जो कि सर्वपीठी है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो देखिए ये कुछ आपके फूड के आइटम यहाँ पे हमें बता रखे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो कुछ एक शिल्प जो होते हैं, यहाँ पे चांदी के बर्तन हो गए, इसके अलावा आप डोकरा देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे चिंदरी शिल्प आप देख सकते हैं। तो अलग-अलग तरीके की यहाँ पे जो शिल्पकारी है यहाँ पे की जाती है। और कुछ फेमस जगह जैसे गोलकुंडा का किला हो गया, इसके अलावा यहाँ पे श्री लक्ष्मी जी का मंदिर हो गया, यहाँ पे ये कुछ फेमस जगह यहाँ पे हमें बता रखी है जो कि आप अपने नोट्स में यहाँ पे नोट डाउन करिएगा। इसके अलावा देखिए, इसके अलावा अब हम यहाँ पे जानते हैं तमिलनाडु के बारे में, इससे रिलेटेड भी आपके क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं कि तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं, तो ये आपको पता होने चाहिए। तो देखिए तमिलनाडु की अगर हम बात करें तो तमिलनाडु की जो कैपिटल है वो क्या है, वो है चेन्नई। इसके अलावा ये कौन-कौन से राज्य से घिरा हुआ है, ये आपका एक तरफ से आंध्र प्रदेश से, एक तरफ से कर्नाटका से, एक तरफ से केरल से और साथ ही साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हिंद महासागर से और ये इनसे यहाँ पे घिरा हुआ है। तो ये आपको ये कुछ राज्य और ये याद रखना है कि ये पानी में किस तरीके से ये एक तरफ से घिरा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए अगर हम यहाँ पे इसके बारे में कुछ और बेसिक चीज़ें जानें तो यहाँ पे इसका जो क्षेत्रफल है वो कितना है, वो एक लाख वर्ग किलोमीटर के आसपास है। राजधानी इसकी यहाँ पे चेन्नई है। यहाँ पे जो ऑफिशियल भाषा बोली जाती है वो तमिल और अंग्रेजी बोली जाती है। जो पशु यहाँ पे आपका राज्य पशु माना जाता है वो है नीलगिरी। इसके अलावा जो पक्षी यहाँ पे राज्य पक्षी माना जाता है वो है पन्ना। यहाँ पर जो राज्य पक्षी है वो है पन्ना फाख्ता। इसके अलावा जो पुष्प यहाँ पे जो राज्य पुष्प माना जाता है वो है गलोरी लिली, यानी कि लिली का फूल। और वृक्ष जो है यहाँ पे पामेरा पाप के नाम, पाम के नाम से जाना जाता है। अब देखिए इसके अलावा यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पर जो साड़ी पहनी जाती है, यहाँ पे जो पोशाक पहनी जाती है वो तमिल की नौ गज की आप लंबी साड़ी ये देख सकते हैं यहाँ पे इस महिला ने पहनी हुई है। इसके अलावा यहाँ पे तमिल के पारंपरिक वेशभूषा में एक आदमी को यहाँ पे दिखा रखा है और एक स्त्री दिखा रखी है जो कि पारंपरिक तरीके से साड़ी ये पहनी हुई है। इसके अलावा कन्याकुमारी में यहाँ पे ये मूर्ति के बारे में हमें ये जिक्र किया गया है जो कि आपको ये याद रखना है। अब देखिए अगर हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे खान-पान के बारे में बता रखा है कि यहाँ पे किस तरीके का खाना खाया जाता है। तो देखिए यहाँ पे जो आपका केले का जो पत्ता होता है इसमें यहाँ पे आमतौर पे भोजन खाया जाता है। और यहाँ पर जो खाना सबसे ज़्यादा फेमस है वो यहाँ पे है आपका डोसा, इडली, वड़ा, ये यहाँ पे ज़्यादा फेमस माना जाता है। इसके अलावा कडली पत्र में, में ये आपका खाया जाता है और आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से भोजन यहाँ पे ये परोसा जाता है। तो देखिए ये नाम आपको यहाँ पे याद रखने हैं क्योंकि कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा यहाँ पे एक स्वीट जो है यहाँ पे काफ़ी फेमस है जो कि आपका वेन पोंगल के नाम से ये जाना जाता है। और साथ ही साथ यहाँ पर अगर डांस की बात करें तो यहाँ पे जो भरतनाट्यम है यहाँ पे ये ज़्यादा फेमस माना जाता है। तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा फूड खाया जाता है, कौन सा डांस फॉर्म है। इसके अलावा देखिए अब हम यहाँ पे झारखंड की अगर हम बात करें तो देखिए झारखंड से रिलेटेड भी आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो देखिए झारखंड की जो राजधानी है वो क्या है, रांची है। और ये किस किस जगह से कहाँ कहाँ से घिरा हुआ है, तो ये बिहार से, इसके अलावा ये पश्चिम बंगाल से, ये उत्तर प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से और साथ ही साथ उड़ीसा से ये घिरा हुआ है। तो ये नाम आप अपनी लिस्ट में ऐड कर लीजिएगा। और इसका जो राज्य दिवस था ये आपका पंद्रह नवंबर को मनाया जाता है।
इसका जो भौगोलिक क्षेत्रफल है वो आपका लगभग अस्सी हज़ार के आसपास है वर्ग किलोमीटर के। राजधानी इसकी रांची है। जो राज्य पशु है वो है हाथी। यहाँ पे सर्वाधिक तौर पे यहाँ पे हिंदी बोली जाती है। राज्य पक्षी जो है वो है कोयल। और जो यहाँ पे पुष्प आपका राज्य पुष्प माना जाता है वो है साल। और जो आपका वृक्ष है वो है पलास। अब देखिए ये चीज़ें आपको याद रखनी है। और झारखंड में अब देखिए कुछ बेसिक चीज़ें हम लोगों को यहाँ पे बता रखी हैं। यहाँ पे पारंपरिक वेशभूषा में महिलाएं यहाँ पे दिखा रखी हैं किस तरीके से ये ड्रेस वगैरह पहनती है। यहाँ पे जो आपका फेमस फूड है वो है ठेकुआ। इसके अलावा मीठा खाजा यहाँ पे बोला जाता है। इस तरीके से प्रॉपर एक थाली यहाँ पे दिखा रखी है कि जो प्रॉपर थाली होती है वो किस तरीके से यहाँ पे तैयार की जाती है। साथ ही साथ यहाँ पे कुछ पर्व मनाए जाते हैं जिसमें से टूसू पर्व आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से मनाया जाता है। छठ पूजा जो है इसकी अलग ही मान्यता है, ये बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। पेका नृत्य यहाँ पे किया जाता है। पेका नृत्य आपसे पूछा जा सकता है कि ये किस जगह से संबंध रखता है, तो ये झारखंड से संबंध रखता है। इसके अलावा देखिए, इसके अलावा यहाँ पे छौ नृत्य भी यहाँ नृत्य भी यहाँ पे बताया गया है। इसके अलावा मर्दाना झूमर यहाँ पे नृत्य यहाँ पे दिखाया गया है जो कि लड़कों द्वारा किया जा रहा है। इसके अलावा खोवार चित्रकला, अब देखिए आपसे चित्रकला से भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि खोवार चित्रकला कहाँ की है, तो ये झारखंड की है। इसके अलावा कुड़ुक भाषा जो है ये कहाँ प्रयोग की जाती है, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। I hope ये चीज़ें आपको यहाँ पे क्लियर हुई होंगी। I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और इस वीडियो के थ्रू आप लोगों ने बहुत सारे कंटेंट को सीखा होगा। और साथ ही साथ इसके आप अपने प्रॉपर एक पेज में वाइट शीट में नोट्स बना लीजिएगा। 102 पेज में ये सारी चीज़ें आपकी ऐड ऑन हो जाएंगी, जिसको आप एग्जाम से पहले दो से तीन बार अगर आप रिवाइज करते हैं तो क्वेश्चन सही होने के चांसेस जो हैं आपके बढ़ जाएंगे। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.